चलिए शुरू करते हैं पंद्रहवां अध्याय, Shikshaprad Dohe। प्रस्तुत पाठ में महान कवि कबीर को शिक्षाप्रद दोहे कहा गया है। गुरु गोविंद दोए खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए। दुख में सुमरन सब करें, सुख में करे न कोई, जो सुख में सुमरन करे तो दुख काहे को होए। क्या मुकले विनती करो लज्जा आवत मोही, तुम देखन औगन करो कैसे भावो तोही। रात गवाई सोए कर दिवस गवाया खाए, हीरा जन्म अमोल था कौड़ी बदले जाए। धर्म ही सुंदर आचरण, धर्म सत्य उपदेश, धर्म ज्ञान विज्ञान है, धर्म नाम परमेश। वे जन सदा महान है, जो नित करे उपकार, पर सुख से सुख पात है, पर दुख करे विचार। जिस बालक में सदा गुरु का मान समाए, ऐसे बालक का सदा ईश्वर होत सहाय। चलिए अब आते हैं हम शब्दार्थ पर। गुरु का अर्थ है शिक्षक, गोविंद का अर्थ है ईश्वर, सुमरन का अर्थ है ईश्वर स्मरण, विनती का अर्थ है प्रार्थना, लज्जा का अर्थ है शर्म, गवाया का अर्थ है व्यर्थ किया, औगन का अर्थ है दोष, अमोल का अर्थ है अनमोल, आचरण का अर्थ है व्यवहार, परमेश का अर्थ है ईश्वर। अब आते हैं हम अभ्यास कार्य पर। पहला है, इसमें आपको शुद्ध उच्चारण करना है। गोविंद, लज्जा, अमोल, आचरण, विज्ञान। अब आते हैं हम दूसरे पर। इसमें आपको सही विकल्प को चुनना है। कवि ने पहले किसके चरण स्पर्श करने के लिए कहा है? गुरु। कवि कबीर ने किसे महान कहा है? परोपकारी पुरुष को। अब आते हैं तीसरे पर। बताइए, ये आपको स्वयं करना है। अब आते हैं चौथे पर। इसमें भी आपको स्वयं उत्तर लिखने हैं निम्नलिखित प्रश्नों के।
अब आते हैं पांचवे पर। इसमें हमें रिक्त स्थानों को पूर्ण करना है। दुख में सुमरन सब करें, सुख में करे न कोई। गुरु गोविंद दोए खड़े, काके लागू पाए। रात गवाई सोए कर, दिवस गवाया खाए। चलिए अब आते हैं हम भाषा ज्ञान पर। इसमें हमें निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखने हैं व उस शब्द का प्रयोग हमें वाक्य में करना है। गोविंद का अर्थ है भगवान। गुरु ने गोविंद की प्राप्ति का मार्ग दिखाया। विनती का अर्थ है प्रार्थना। विनय प्रातः मंदिर जाकर विनती करता है। लज्जा का अर्थ है शर्म। अनैतिक कार्यों से लज्जा का अनुभव होता है। चलिए अब आते हैं हम दूसरे पर। इसमें हमें विलोम शब्द लिखना है। गुरु शिष्य, दुख सुख, सत्य असत्य, रात दिन, जन्म मरण, धर्म अधर्म। अब आते हैं तीसरे पर। इसमें आपको भाववाचक संज्ञा बनाना है। देव का देवता, मानव का मानवता, सज्जन का सज्जनता, मित्र का मित्रता, लघु का लघुता, सत्य का सत्यता। अब आते हैं चौथे पर। इन शब्दों का आपको एक वचन बनाना है। गुरुओं गुरु, पैरों पैर, दुखों दुख। व इन शब्दों का बहुवचन बता बनाना है। सुख का सुखों, दिवस का दिवसों, हीरा का हीरे। अब आते हैं क्रियात्मक कार्य से। हमें ये बताना है कि इन दोहों से आपको क्या शिक्षा मिलती है। इसको आपको अपने शब्दों में लिखना है।